नमो नारायण, जय महाकाल, जय मां बगलामुखी। सभी मेरे दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। आशा करता हूं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, आपकी आध्यात्मिक उन्नति आगे बढ़ रही होगी। आज के मेरे वीडियो का टॉपिक एक comment से रिलेटेड है। मुझे comment आया था कि गुरुजी वराही sadhna के ऊपर में आप वीडियो बनाइए। ठीक है, जिस तरह काशी के कोतवाल काल भैरव काशी को बाहरी बाधाओं से बचाने का दायित्व संभालते हैं, वैसे ही काशी में मां वाराही देवी क्षेत्र पालिका के रूप में काशी की रक्षा करती है। इनका मंदिर वाराणसी के दशाश्वमेध क्षेत्र के मान मंदिर घाट के कुछ मीटर की दूरी पर गलियों के बीच में है। मां वाराही देवी की स्वयंभू प्रतिमा है, यानी ऐसी प्रतिमा जो अपने आप आती है, बनाई नहीं जाती है, इसीलिए इनको शक्तिपीठ बोलते हैं। शक्तिपीठ उन्हें कहते हैं जहां पर स्वयं भगवान विराजमान हो, उनका कोई अंश हो और जहां पर वो जीवंत हो। ठीक है, मां वराही कलयुग की देवी कही जाती है। मां वराही असुरों से युद्ध के समय मां दुर्गा के सेना की सेनापति थी। इनके दर्शन मात्र से ही सभी प्रकार के कष्ट से आपको मुक्ति मिल जाती है, आयु तथा धन में वृद्धि होती है। ठीक है, इस तरीके से देवी मां का ये जो वराही रूप है वो तामसी और सात्विक दोनों रूप हैं। चौसठ योगिनियों में से अट्ठाईसवां स्थान, 28 प्लेस माता वराही का है। ये भगवान विष्णु के वराह अवतार की शक्ति रूपा है। इनका शीश जंगली सुअर का है। इस तरीके से दुर्गा सप्तशती चंडी के अनुसार शुंभ निशुंभ दो महादैत्यों के साथ जब महाशक्ति भगवती मां दुर्गा का प्रचंड युद्ध हो रहा था, तब मां भगवती परमेश्वरी की सहायता के लिए सभी प्रमुख देवता भगवान शिव, भगवान विष्णु, भगवान ब्रह्मा, देवराज इंद्र, कुमार कार्तिकेय अपने कर्मों के आधार पर शक्ति स्वरूपा देवियों को अपने शरीर से निकालकर देवी दुर्गा के पास प्रेरित किया था। उसी समय भगवान विष्णु ने अपने अंशावतार वराह के शक्ति स्वरूपा मां वराही को प्रकट किया था। इनके कई नाम हैं।
पृथ्वी अर्थात मूलाधार चक्र को हम सभी लोग जानते हैं। मूलाधार को अंधकार में जगत भी कहा जाता है। मूलाधार से नीचे पैरों तक उससे भी कई घने तीव्र अंधकार में जगत है। ऐसे सात पाताल कहे जाते हैं। जितने बुरे आप कर्म करेंगे वैसे ही उतना गहरा उस जीवात्मा का पाताल में स्थान होगा। जैसे ठगी कर दिया, धन को छुपा कर रखा, मिलावटी धंधे किए, गाली गलौज किया, दूसरे का माल हड़पा, काटा मारा, इस तरीके से भगवान विष्णु ने वराह रूप का अवतार धारण करके पाताल में फंसी धरती को बाहर निकाला था। इसी प्रकार से माता वराही का भी स्वयं वही स्थान है। वराही माँ के बहुत सारे मंत्र हैं। वराही देवी का जो मंत्र है वो काफी लंबा है। <clears throat> अगर वराही मूल मंत्र का आप 48 दिनों तक दिन में 3 या 21 या 108 बार जाप करेंगे तो काल सर्प की कोई भी त्रुटि होगी या कुंडली में कोई त्रुटि होगी तो वो सही हो जाएगी। वराही माता को, देवी को आप अनार के फल, गुड़ का शरबत और भोग लगा सकते हैं। ब्रह्म मुहूर्त में देवी वराही की पूजा करने से अद्भुत फल मिलते हैं। आप पूजा के लिए घर पर मां वराही की मूर्ति या छवि रख सकते हैं, बशर्ते इनको सम्मान और भक्ति के साथ रखा जाए। ठीक है। अगर आप मंदिर में करते हैं तो वहां पर आप मां को हल्दी का पाउडर, कुमकुम, फ्लावर यानी फूल अर्पित करें, वराही चालीसा पढ़ें, आरती करें और इस तरीके से उनके सामने घी का दिया जलाइए, सरसों का दिया जलाइए और साथ में कपूर भी जरूर जलाएं। वराही देवी का वैसे तो बहुत सारे मंत्र हैं, पर इनका एक साबर मंत्र भी है। ओम नमो आदेश गुरु को वाराही माता, भैंसी का वाहन, हाथ में काल दंड और दृष्टि से शासन करती हुई, तारे धरती माता मन भावन, वराह वराही जो दंड को धारण करती हैं, राखे पिंड काया और प्राण को सुरक्षित रखें।
इस तरीके से इनका मंत्र, ये साबर मंत्र है, उसे भी आप कर सकते हैं। वराही माता के तांत्रिक मंत्र थोड़ा सा लंबा है, जिन लोगों को संस्कृत आता होगा वही लोग कर पाएंगे, अन्यथा दिक्कत आ सकती है, क्योंकि मंत्रों में हमेशा सही उच्चारण होना बहुत जरूरी होता है। आप इनकी छह फीट की प्रतिमा भी घर में रख सकते हैं, क्योंकि जैसा कि मैंने बोला ये तामसिक और सात्विक दोनों रूप है। अगर आप इनकी छह फीट की प्रतिमा अपने घर में रखेंगे तो आप देखेंगे कि इनकी मौजूदगी आपकी जिंदगी में हमेशा बनी रहेगी। अगर आपको प्रतियोगी परीक्षा में, मुकदमे में, अदालती मुकदमे में जीत हासिल करनी है तो सुबह साढ़े पांच बजे से लेकर सुबह साढ़े सात बजे तक आप इनकी पूजा जरूर कर लें और सुबह आरती करें। आप इन्हें फूल, धूप और मिठाई जैसे प्रसाद के साथ इनकी घर में आप मूर्ति भी रख सकते हैं, तस्वीर रख सकते हैं, उनके सामने पूजा करें और उनके सामने क्षमा याचना करें, प्रार्थनाएं करें, पूजा का अनुष्ठान करें, तो निश्चित ही आपको फायदा मिलेगा। <coughs> आप चाहे शैव भक्त हो, चाहे आप वैष्णव भक्त हो, चाहे आप शाक्त भक्त हो, हर भक्त वराही माता की पूजा करने के लिए फ्री है। तो ये जो मेरा आज का वीडियो था वो केवल और केवल माता वराही के बारे में था। अगर किसी इंसान को इसकी sadhna करनी होगी तो मुझे comment में लिख दीजिएगा। अगर ज्यादा comment आएंगे तो मैं निश्चित ही sadhna से रिलेटेड भी एक वीडियो सेपरेट अलग से बना दूंगा। यहाँ पर मैंने जो जानकारी दी है वो केवल और केवल माता रानी की जानकारी है। आशा करता हूं आज का मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। जिन लोगों को भी पसंद आया है इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन नोटिफिकेशन को भी दबाएं ताकि नेक्स्ट वीडियो भी आपको मिल जाए। जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हुए हैं इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। जो लोग मेरे चैनल पर पहले से हैं उन लोगों का अभी के सफ़र तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। नमो नारायण, जय महाकाल, जय माँ बगलामुखी।